हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको सिखाऊंगा राइटिंग स्किल में एक और टॉपिक जो है the clever fox. ये बोर्ड के एग्ज़ाम के सारे बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो बच्चे 10th और 12th का एग्ज़ाम देने वाले हैं। अभी इसके पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया है, आप ज़रूर उस वीडियो को देखना, उसमें भी आपको ऐसी ही एक राइटिंग स्किल दिखाई जाएगी। इस वीडियो में आपको क्या होता है कि आपको एक फ़ोटो दिखाई जाती है और उस फ़ोटो को बेस पर आपको कंपोजिशन करना पड़ता है। तो चलिए शुरू करने से पहले एक बात और कहना है मुझे कि आप लोग वीडियो देखते हैं और उम्मीद है आपको अच्छी भी लग रही होगी, तो my dear friends एक काम ज़रूर कर लिए कर लिया कीजिए, वो है चैनल को सब्सक्राइब करना। आप में से आधे से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, अच्छा लगे तो शेयर कीजिए। इन्हीं चीज़ों से तो हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए बनाते हैं अच्छे अच्छे वीडियोस। चलिए तो शुरू करते हैं आज का हमारा राइटिंग स्किल। आप देख पा रहे होंगे कि एक फ़ोटो है जिसमें एक लोमड़ी है और एक बकरी है, कुआं दिख रहा है, लोमड़ी कुएं के अंदर है और ये आपने कभी ना कभी ऐसी एक स्टोरी ज़रूर सुनी होगी। तो आज की जो हमारा स्टोरी का टॉपिक है वो है a clever fox. Clever fox के बारे में आज हमको इसमें कंपोज करना है। तो चलिए शुरू करें। Once a fox fell into a well, एक बार एक लोमड़ी कुएं में गिर गई। She tried again and again to jump out, और उसने बाहर आने के लिए बार बार कोशिश की, बट she failed, लेकिन वो फेल, यानी कि वो असफल रही क्योंकि कुआं गहरा है और वह कुएं से बाहर नहीं आ पाई। The well was too deep, और कुआं था बहुत गहरा। टू डीप का मतलब बहुत गहरा। After a little while, little while मतलब होता है थोड़ी देर, थोड़ी देर के बाद अ गॉट पास्ड बाय, <clears throat> एक एक बकरी वहाँ से गुजरी। She was thirsty, वह प्यासी थी। She looked into the well, उसने कुएं में देखा। She saw a fox in it, उसने उसमें एक लोमड़ी को देखा। जैसे ही पानी पीने के लिए उसने झांका तो उसने वहाँ एक लोमड़ी को देखा। She asked the fox, तो उसने लोमड़ी से पूछा, what are you doing there, तुम वहाँ क्या कर रही हो? The cunning fox replied, cunning मतलब होता है शयाना, बहुत ज़्यादा चालाक। तो वो चालाक लोमड़ी ने उत्तर दिया, I am drinking water, it's very cool. अरे मैं तो यहाँ पानी पी रही हूँ, ये तो बहुत ठंडा है। As the goat was thirsty, अब चूँकि जो बकरी थी बहुत प्यासी थी तो वो भी जंप लगा गई, यानी she jumped into the well, वह कुएं में कूद गई। मतलब कि वह कुएं में लोमड़ी की बात मानकर ठंडा ठंडा पानी पीने के लिए कूद गई। एट वंस, तुरंत, the fox jumped upon the goat's back, अचानक क्या हुआ, वो जो लोमड़ी थी वो जंप लगाया और कहाँ, बकरी की पीठ पर कूद गई, यानी कि बकरी की पीठ का सहारा लिया। And jump out the well, और वह कुएं के बाहर कूद गई। मतलब कि जैसे ही बकरी नीचे आई उसने एक छलांग लगा के बकरी की पीठ पे कदम रखा और सीधा कुएं के बाहर।
She ran away और भाग गई। She did not stay to help the goat out और वह वहाँ पर बकरी को बाहर निकालने की मदद करने के लिए नहीं रुकी। इसीलिए तो सही कहा है it is rightly said ये सही कहा है लुक बिफोर you leap कोई भी काम करने से पहले सोचिए। यानी कि किसी भी काम को करने से पहले हमें उसके परिणाम के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। उम्मीद है बच्चों आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी और ऐसी ही स्टोरी आपको एग्ज़ाम में लिखना है और कुछ नहीं, छोटे-छोटे सेंटेंस आप बनाते जाइए और इन कहानी को कंपोज करिए। इसमें आपको तीन नंबर का आंसर आपको मिलता है और बड़े आसानी से आप ये कर भी सकते हो। तो ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कर लेना और अपने उन साथियों को ज़रूर शेयर कर देना जो बोर्ड एग्ज़ाम में बैठने वाले हैं। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि हम अगला वीडियो जैसे बनाएंगे आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। चलिए फिर हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में और एक नई राइटिंग स्किल के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।